पूरे बिहार के बिश्विद्दाले जो है वो भरस्टाचारियों के चारागा बने हुए पूरे के पूरे करप्शन में कहीं ना कहीं बिहार के महा महिम राजेपाल महोदे की भी सनिपता है बिहार बिधान मंडल का आज तीसरा दिन है तीसरा दिन भी बिहार बिधान सबाद जो है हंगामेदार देखने के को मिल सकता है जिस तरह से तमाम जो CPIML के विधायक हैं वो देखे बिहार बिधान परिसर में प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ ही कई पोस्टर लेकर के हाथ में खड़े हैं जिसमें कि LMN UK कुलपती वे कुल सचीब की नियुक्ति प्रकरिया की जाच कराओ साथ साथ तमाम जो विशुद्याले में लूट का अड़ा बने वे राजपाल को बरकास करने की मांगोरी साथ अब को बता दें कि ब्रस्ट जो अधिकारी हैं उन पर कड़ी कारवा कारने की लिए तमाम जो सीपिय視 के विधयायक हैं वो विधान परिषद वहां पर देखे किस सामने आ रही है कि आज भी विधान हांगामेदार रहेगा जिस तरह से तमाम जो इनुवसिटीज में घोटाले सामने आ रहे हैं इसको लेकर कहा जा रहे हैं कि आज भी तमाम मुद्धों को लेकर के विपक्षी पार्टे सत्तापक्स को घेरने के आप रियास करें कि बीते दिनों हमने देखा था शराब को लेकर किस तरह से मामला पूरा गरम हुआ और जिसके बाद बिहार विधान सभा के परिसर में जब शराब की बोटले मिलीती इत्तम नितिश कुमार ने जाच करने को कहा था और साथ साथ इसको लेकर के बिहार के मुके सचीव और साथ इससाथ बिहार के डिजईपी और पट्टा के डिम तमाम जो लोग हैं वरिश अ गता हारात्ता evaluating जयए करें सब्सक्राइं करें पूरा माम다 है कि ब्छुवेख को लेकर लगिए ज्वीन डियाना ले जो हैं वो भरष्टाचारियों के चारगाह बने हुए हैं आपने देखा पिछले दिनों एलेन मिथला में और मगद इनवर्सिटी में करोनों रुपए के अवैद निकाशी के माम लेया है इसके अलावे कई सारे बिश्वित डालेयों में पुस्तकों के खरीद में के जो नियुक्ति प्रकिरिया में भी धांतलई है उनके नियुक्ति में एक ब्यूट बड़ा सवाल है हम लोग साफत तृपर कहना चाहीं कि इनी पूरे के पूरे कि करफ्षन में कहीं न कहीं बी हम सरकार से मांग करता कि सबसे पहले जाच तो हो इन कुल्पतियों को न्यूक्ति और इनकी उढाही पर भी इसके साथ जाच राज़ेपाल की होनी चाहिए कि कैसे इन कुल्पतियों को न्यूक्त किया गया है आप लोग राज़पाल को बरकास करने की मांग करें राजपाल सौमेधानी पाद है उनको राष्टपती रहा सकता है। एक सवाल है कि आप जो मांग करें हुटाने किसे मांग करें हैं। बिल्कुल बिल्कुल ये मुद्दा बहुत मतपूर्ण है बिहार के छात्रों के भवश्य के साथ जुड़ा हुआ है इसलिए इस मुद्दा को हम जरूर मजबूती के साथ उठाएंगे साथ हमने की कई लोग ये कह रहेते के यूपी से एक क्यूब बनाया जा रहे हैं सिक्षाबिद बिहार के विश्युद्यालियों के वीसी के बिहार में विद्वान की कमी हो गई तो आज अब साथ तौर पर कैमरे में देख सकते हैं कि सीपी आयमल के जो तमाम बिधायक हैं वह इनो सिटीज में धांदियां पाई गए जिसके बाद से बिहार के तमाम राजनिती राजनितिक डल हैं वो पूरे तरह से एक्टिव हो गए अब इस मामले को बिधान सभा में पूरी पूर्जो तरीके से उठाएंगे बहुत धन्यवाद